हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका PERFECT COLLECTIONS में। दोस्तों, मुझे लगता है ये क्रू तो क्रैश लैंडिंग कराकर ही मानेगा। सही समझा आपने। आज हम Review करने वाले हैं तब्बू, करीना और Kriti Sanon starrer Crew movie का, जिसने आज सिनेमाघरों में दस्तक दी है। आइए जानते हैं ये फिल्म कैसी है। दोस्तों, आपको बताते चलें, तब्बू, kareena kapoor और kriti sanon की फिल्म क्रू रिलीज हो गई है आज। क्रू में Diljit Singh Dosanjh, राजेश शर्मा, शाश्वत चटर्जी और kapil sharma भी हैं। फिल्म का डायरेक्शन राजेश कृष्णन ने किया है। इससे पहले वे लूटकेस जैसी फिल्में बना चुके हैं। दोस्तों, क्रू एक ऐसी फिल्म है जिसके ट्रेलर में ही काफ़ी झोल नज़र आ रहा था। ट्रेलर में ही लग रहा था कि इस तरह की कहानी को डायरेक्टर संभाल नहीं पाएगा। फिल्म जब शुरू हुई तो मुझे लगा कि इस बार भाई डायरेक्टर गच्चा दे गया। ट्रेलर में झोल होते हुए भी ये कहानी का सरपट दौड़ा रहा है। कैरेक्टर हंसा रहे हैं, सिचुएशन कॉमेडी में फिट बैठ रही है, लेकिन फिर कुछ ऐसा होता है और अपनी यूटोपिया से बाहर आता हूँ तो समझ जाता हूँ कि ज़िंदगी इतनी आसान नहीं है। लगभग दो घंटे की इस फिल्म में डायरेक्टर काफ़ी जौहर दिखाने की कोशिश करता है और रसों की बाहर ले आता है, लेकिन वह कहानी को अपनी सहूलियत से तोड़ता मरोड़ता है और देखने वाले के होश गुम हो जाते हैं। बस यही हमारी उम्मीदें अर्श से फर्श पर आ जाती हैं। चलिए बताते हैं आपको फिल्म का कहानी का सारा सार क्या है और फिल्म में कितना बड़ा झोल है। दोस्तों, फिल्म की स्टोरी की बात करें तो फिल्म की स्टोरी बहुत सिंपल है। फिल्म की स्टोरी में तब्बू, करीना और kriti sanon तीनों एयर होस्टेस हैं और ज़िंदगी में अपनी अपनी समस्याओं से उलझ रही हैं। अब काम भी ऐसी एयरलाइंस में करती हैं जो दिवालिया होने की कगार पर है। सैलरी का कोई अता पता नहीं है। फिर एक दिन उनके सामने एक ऐसा मौका आता है जिसमें उन्हें कुछ गलत तो करना है, लेकिन ज़िंदगी बदल सकती है। ये फैसला क्या है और ये एयर होस्टेस अपनी ज़िंदगी में ढेर सारी समस्या को कैसे बुला लेती हैं, ये तो आप फिल्म देखकर ही जान सकेंगे। लेकिन इतना बता देते हैं कि पहले हाफ में तो सब कुछ ठीक ठाक चलता रहता है, लेकिन दूसरे हाफ में डायरेक्टर ने अपने रंग दिखाई दिए। दूसरे हाफ में फिल्म उनके हाथ से निकल जाती है। ना तो ये समझ आता है कि कहानी का अंत क्या है और ना ही कुछ बातों को स्थापित कर पाते हैं। कुल मिलाकर फिल्म में क्या-क्या मोड़ नहीं लेती है, बा-, यही बाकी रह जाता है, बाकी सब तो डायरेक्टर करके ही मानते हैं। दोस्तों, बात करें अगर फिल्म के डायरेक्शन की तो राजेश कृष्णन की फिल्मों में कभी भी किसी को कुछ भी मिल जाता है। कभी किसी को नोट से भरा हुआ बैग मिल जाता है तो कभी एयर होस्टेस को सोने के बिस्कुट। फिर वे ड्रामा बुनने की कोशिश करते हैं, लेकिन वे भी बाकी डायरेक्टर्स की तरह चीज़ों को संभाल नहीं पाते और अपनी कन्वीनियंस से फिल्म को कहीं भी पहुंचा देते हैं। फिर हर बार वही फंडा लाना ठीक भी नहीं रहता, बात चाहे लूट केस की हो या फिर क्रू की। दूसरे हाफ में फिल्म को जल्द से जल्द निपटाने के लिए जो कर सकते हैं करते हैं। वे यह बात भूल जाते हैं कि अगर फिल्म को स्क्रिप्ट रखना है तो इसका मतलब कहानी के परखच्चे उड़ाना नहीं है, बल्कि उसमें बताए गए बिंदुओं को सिलसिलेवार तरीके से पेश करना है, ना कि अपने हिसाब से करना है। दोस्तों, बात करें अगर फिल्म में फिल्म क्रू की एक्टिंग की तो क्रू में एक्टिंग के लिए kareena kapoor और तब्बू और kriti sanon ने ठीक ठाक काम किया है। कुछ भी ऐसा नहीं है कि यादगार रह सके। कई सीन्स तो तीनों ही एक्टर्स एक्टिंग के मामले में थोड़ा लाउड हो गई हैं। कुल मिलाकर तीनों ही एक्टर्स ने एवरेज काम किया है। kapil sharma और दिलजीत भी ठीक ठाक हैं, जितना काम मिला है उतना कर लिया।
अचानक आपको ढेर सारा सोना मिल जाने या तस्करी से जुड़ी फिल्में देखना पसंद है तो करीना, तब्बू और कीर्ति आपकी फेवरेट हैं। पुराने गानों को नए रंग से सुनने का शौक है तो क्रू देख सकते हैं। लेकिन आप एक ऐसी कॉमेडी फिल्म पसंद करते हैं जिसमें टॉप लेवल की एक्टिंग हो, कहानी पकाती कम और मनोरंजन ज़्यादा करती हो, तो किसी भी बात को डायरेक्टर ने अपनी सहूलियत से न पेश किया है, ना ही आपके हाथ, ना ही सही से ठीक से डायरेक्ट कर पाए हैं। इसमें आपको निराशा ही हाथ लगेगी। बात करें अगर म्यूजिक की तो बेशक फिल्म के तीनों गाने हिट हुए हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि गानों के बेस पर ही फिल्म हिट हो सकती है। मेरे हिसाब से फिल्म को पाँच में से तीन स्टार है और बाकी आप फिल्म देखकर बताइए आपको ये फिल्म कैसी लगी और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। इसी के साथ लेते हैं विदा, धन्यवाद।